नमस्कार and welcome you all world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now हाल ही में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है। Iran के विदेश मंत्री ने कहा है कि मैं भारत में एक इंपॉर्टेंट इवेंट जो होना था ओआरएफ का रायसीना डायलॉग, इसमें पार्टिसिपेट नहीं करूंगा, मैं India नहीं आऊंगा। नाउ यहाँ पर आप देख पाओगे Iran foreign minister cancels India visit over video clip of women's protest. एक वीडियो क्लिप है वो कहीं पर इनको दिख गई और इस क्लिप के बेसिस पर ना Iran ने कहा कि नहीं जी, हम अपने विदेश मंत्री को India में भेजेंगे ही नहीं। और ये जो टॉपिक है ना, दुनिया भर में news बना रहा है कि India में जो ग्रुप है ओआरएफ, ये लोग अपनी वीडियो क्लिप पर खड़े रहे, अपनी वीडियो क्लिप को चेंज नहीं किया और Iran को इन दी एंड अपना टूर cancel करना पड़ा। अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जी ये कौन सी क्लिप थी जिसको लेकर Iran के विदेश मंत्री गुस्सा हो गए। सब कुछ आपको समझ में आएगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में वो कौन सा देश है जिसने ये कहा है कि इस साल इस देश की एक फीमेल एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष में जाएगी। बड़ी अनाउंसमेंट थी इस कंट्री की। यह है यहाँ पे आपकी option, South Africa, Sudan, Saudi Arabia या फिर कॉन्गो। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। अब जो ये सारा टॉपिक है ना, ये समझने के लिए पहले आपको जानना होगा ओआरएफ के बारे में, ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के बारे में। ये देखो, भारत में एक बहुत ही बड़ा थिंक टैंक है। फॉरेन पॉलिसी पे फोकस होता है इनका ज़्यादातर, मगर और भी वेरियस जो टॉपिक्स हैं उनको ये कवर करते हैं। ये लोग आर्टिकल्स, किताबें, रिपोर्ट, सर्वे बहुत कुछ पब्लिश करते हैं। और ओआरएफ चलता कैसे है, देखिए, इनको डोनेशंस मिलती है। दुनिया भर में कई सरकारें हैं, कई संगठन हैं, वो ओआरएफ को डोनेशन करते हैं और उसी तरीके से ये अपना रिसर्च वर्क आगे बढ़ाते हैं। और ओआरएफ ने क्या कर रखा है कि हर साल ना ये भारत के विदेश मंत्रालय के साथ मिलकर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गैदरिंग होस्ट करते हैं जिसको कहा जाता है रायसीना डायलॉग। इसके बारे में आपने कई बार सुना होगा। दुनिया भर के वर्ल्ड लीडर, विदेश मंत्री, इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स यहाँ पर आते हैं। जियोपॉलिटिक्स से लेकर साइबर सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी, दुनिया भर में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन पर फोकस किया जाता है रायसीना डायलॉग में। और आप कह लीजिए जियोपॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स की अगर हम बात करें तो रायसीना डायलॉग से बड़ी गैदरिंग पूरे भारत में नहीं होती। तो ये बहुत ही स्पेशल गैदरिंग है India के लिए। और Iran के विदेश मंत्री का ये कहना कि ये रायसीना डायलॉग का जो 2023 का अभी कॉन्फ्रेंस होनी थी, एक गैदरिंग होनी थी मार्च महीने में, इसको अटेंड नहीं करेंगे, ये बड़ी बात है। अब यहाँ पे आपका एक बहुत ही बेसिक सवाल ये हो सकता है कि Iran के लिए India एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है, India से इन्वेस्टमेंट्स आती है Iran में, चाबहार पोर्ट आज भी हम बिल्ड कर रहे हैं, तो Iran हमारे यहाँ जो visit है इसको cancel क्यों करेगा? कौन सी क्लिप थी जिसको लेकर Iran ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, ये तो हमको बर्दाश्त ही नहीं है, ये आपने दिखा दिया, India की visit cancel. देखो, ORF का मैंने आपको बताया, हर साल एक इनकी गैदरिंग होती है रायसीना डायलॉग की। 2023 में जो गैदरिंग होनी थी रायसीना डायलॉग की, उसका हाल ही में इन्होंने एक ट्रेलर लॉन्च किया। अब ये यहाँ पे आप देख पाओगे इनकी वेबसाइट पर, ये जी है 2023 की गैदरिंग का ट्रेलर। यहाँ पे ये दिखा रहे हैं कि 2022-23 में किस तरीके से दुनिया भर में टर्मोइल हुआ, चाहे यूक्रेन की वॉर हो, उसके अलावा पीएम मोदी ने जैसे ही कहा था कि today's era is not the era of war, India Russia के रिलेशंस, चाइना का अग्रेशन साउथ चाइना सी में, बहुत कुछ हुआ है पिछले 12 महीनों में। अब इस तरीके से बहुत सारी जो इनकी ये क्लिप की जो आप कह लीजिए कंपाइलेशन है चल रही थी, फिर अचानक से ना फोर्टी सेकेंड में, चालीसवें सेकंड में Iran को कुछ ऐसा दिख गया जो इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं था। अब ये यहाँ पे आने वाला है फोर्टी सेकेंड, ये आ गया यहाँ पर, ये देख पा रहे हो, ये जो वीडियो का ये वाला पार्ट है। ऊपर देखो यहाँ पे आपको फोटो दिख जाएगी Iran के करंट प्रेसिडेंट रईसी की, और नीचे देखिए यहाँ पे ये जो फोटो है ना, ये Iran की एक महिला की है। ये हिजाब को लेकर जो कानून है Iran में उसका प्रोटेस्ट कर रही है अपने बाल काट कर। कुछ ही हफ्तों पहले आप सबको याद होगा कि बड़े स्केल पर प्रोटेस्ट हुए थे Iran में वुमेन्स राइट्स को लेकर, वुमेन्स फ्रीडम को लेकर, इस बेसिक नीड को लेकर कि औरत का मन करे तो वो हिजाब पहन सकती है, नहीं मन करे तो उसको आज़ादी हो सकती है कि वो ना भी पहने। इसको लेकर कई हज़ारों लाखों लोगों ने प्रोटेस्ट किया। मासा अमीनी की जो डेथ हुई थी उसकी वजह से प्रोटेस्टर्स और ज़्यादा गुस्सा हो गए और अंत में कई औरतों ने Iran की सरकार को मैसेज भेजने के लिए अपने बाल काट दिए, almost as a show of defiance. तो जब ये दो तस्वीरें इकट्ठी आ जाती है ना इस वीडियो में, Iran ने कहा कि नहीं जी, आपने ट्रेलर में ये जो बात डाल दी है ना, अब तो बिल्कुल भी हम आपका इवेंट अटेंड कर ही नहीं सकते। हालांकि मैं यहाँ पर ये बोलूँगा पर्सनली, आप अगर मुझसे पूछे, Iran ने डिटेल पर जो ध्यान दिया है ये कमाल का है। मैं गारंटी देके कह सकता हूँ, इतना ज़रा बैकग्राउंड चेक तो अपने आप ही नहीं होता। हमारे यहाँ काफ़ी बार बैकग्राउंड चेक को लेकर गलतियाँ हो जाती है, मगर Iran ने यहाँ पे आप कह लीजिए बिल्कुल छोटी सी एक सेकंड की क्लिप है, इसको पकड़ लिया और कहा कि नहीं जी, ये आपने दिखा दिया, ये हमको नहीं, हमको मंजूर है, इसको हटाओ। Iran अड़ गया इस बात को लेकर कि ये दोनों फोटो हटाओ अपने ट्रेलर से। ना ORF का देखिए सिंपली ये कहना था कि ये जो पूरा गैदरिंग है, ये जो पूरा ट्रेलर है, ये कोई Iran पर फोकस तो है नहीं। हमने तो एक रैंडम आप कह लीजिए जो भी जियोपॉलिटिक्स में बड़े इवेंट्स हुए हैं उसकी क्लिप डाली है एक एक करके, ठीक है। तो उसमें आपका भी एक बड़ा जियोपॉलिटिकल इवेंट था, दुनिया भर में news बन रही थी कि Iran में कैसे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, तो उसका भी हमने मेंशन किया है। तो इसको ये मत समझिए कि Iran के अगेंस्ट है, मगर Iran की जो एम्बेसी है इस बात को लेकर अड़ गई कि जी नहीं, वो जो लड़की की फ़ोटो है और साथ में हमारे प्रेसिडेंट की फ़ोटो है, बिल्कुल आपको हटानी होगी। मगर अंत में ORF ने ना अपना ट्रेलर चेंज नहीं किया। अब ORF के बारे में भी वैसे मैं आपको बता दूं, देखो किसी संगठन को आपको समझना है ना कि वो कैसे ऑपरेट करता है, तो पहले ये चेक करो कि उस संगठन को पैसे कहाँ से आते हैं, कंट्रीब्यूशन कौन देता है। तो आप अगर ORF की वेबसाइट पे जाओगे, वहाँ पे ये खुद ओपनली बताते हैं कि फॉरेन कंट्रीब्यूशंस कहाँ कहाँ से आते हैं हमको। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कंट्रीब्यूशन के सेक्शन में डिक्लेरेशन ऑफ फॉरेन कंट्रीब्यूशंस का एक ये पेज है, इस पे मैं अगर क्लिक करूँगा ना तो मेरे सामने ये आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख पाओगे यूएसए का जो डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट है, जो डायरेक्टली यूएस गवर्नमेंट है, वो भी काफ़ी सारा पैसा इनको प्रोवाइड करती है डोनेशन के रूप में कि जी इस पैसे की रिसर्च कर लीजिएगा, इवेंट होस्ट करने। उसके अलावा आप अगर देखोगे तो स्विट्ज़रलैंड, ऑस्ट्रेलिया, बहुत से देखिए ऐसे पश्चिमी देश जो Iran की पॉलिसी है औरतों को लेकर उसके खिलाफ बोलते हैं, उसकी आलोचना करते हैं, उनकी फंडिंग आपको दिखेगी यहाँ पर, ठीक है। डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट जो है यूएसए का, वो तो लगातार फंडिंग प्रोवाइड करता है। तो ऑब्वियसली देखिए, मैं कहता हूँ फंडिंग ना भी प्रोवाइड करते हो ना, ह्यूमन राइट्स एक ऐसा इशू है जिसको लेकर दुनिया भर में बहुत सारे थिंक टैंक्स, बहुत सारे एनजीओ वो एक बार को अड़ जाते हैं कि देखिए बाकी वो सब बात ठीक है, मगर एक ह्यूमन राइट्स का इशू रेस तो हम करेंगे। और Iran को यही बात पसंद नहीं आई। और पर्सनली आप अगर मुझसे पूछे तो Iran का डिसीजन बहुत ज़्यादा इमेच्योर है, क्योंकि अगेन यहाँ पे Iran पर कुछ फोकस करके ये क्लिप नहीं डाली गई थी, ये बहुत ज़्यादा रैंडम था। इन्होंने ऑलमोस्ट एक वजह ढूंढी है नाराज़ होने की। और क्या इसका इम्पैक्ट Iran India की जो गवर्नमेंट्स हैं उनके रिलेशंस पे आएगा? देखिए मुश्किल है। अभी तो मैं कहूँगा कि आने वाले कुछ महीने बहुत ही ज़्यादा नाजुक रहेंगे Iran के लिए। Iran ने बहुत सारे हथियार प्रोवाइड किए हैं रशिया को, उसके अलावा बताया जा रहा है कि बहुत ही जल्द हो सकता है कि Iran एक न्यूक्लियर टेस्ट भी कंडक्ट करे, इसराइल हो सकता है कि उसके खिलाफ एक्शन ले। तो अगेन India की जो इक्वेशन है Iran को लेकर वो तब तक प्रॉपरली साफ नहीं आएगी जब तक Iran अपने इश्यूज यूएस और बाकी कंट्रीज़ के साथ रिजॉल्व नहीं कर लेता और ये डिसाइड नहीं होता कि Iran के न्यूक्लियर प्रोग्राम को दुनिया कैसे देखेगी। तो even though country to country relations पे कुछ ज़्यादा इंपैक्ट होता नहीं है, मगर डेफिनेटली Iran के विदेश मंत्री ने India की visit cancel करके जो India में Iran की गुडविल है इसको ख़राब किया है। नाउ फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ के हाल ही में वो कौन सा देश है जिसने ये कहा है कि इतिहास में पहली बार हम एक फीमेल एस्ट्रोनॉट को अंतरिक्ष में भेजेंगे। तो सही उत्तर यहाँ पे है option C, the country of Saudi Arabia. यहाँ पे आप देख पाओगे Saudi Arabia to send its first female astronaut to space, और यह सब किया जाएगा यूएसए की एक फ्लाइट से। सऊदी अरेबिया खुद नहीं भेजेगा, सारा जो ये पूरा प्रोसेस है भेजने का, लॉन्च करने का, ये यूएस संभालेगा। और फाइनली आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज, आज के समय Unacademy की एक मैसिव 20% सेल चल रही है सारे कोर्सेज पर। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ SSC, bank, CDS, IIT, JEE सब एग्जाम्स की। upsc कोर्सेज पर डिस्काउंट थोड़ा ज़्यादा है, मगर आप अगर मान लीजिए एसएससी, बैंक, सीडीएस की तैयारी कर रहे हैं तो मैंने इनके लिंक्स दे रखे हैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। इन लिंक्स पे जाकर आप इस डिस्काउंट को अवेल कर सकते हैं, क्योंकि कुछ ही दिनों में ये डिस्काउंट खत्म हो जाएगा, वापस ये डिस्काउंट हो जाएगा टेन परसेंट का। तो फॉर एग्जाम्पल लेट से आप प्रिपेयर कर रहे हैं BANK exams के लिए। तो बैंक के लिंक पे यहाँ पे आपको करना है क्लिक और यहाँ पे आप देख पाओगे Unacademy के बैंक कोर्सेज जिन पे सीधा सीधा ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपको दिख जाएगा। मगर ये डिस्काउंट अवेल करने के लिए सिंपली आपको कोड यूज करना है PD10 और अपने आप प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। 24 महीने का कोर्स पर मंथ आप परचेज कर सकते हैं for just three hundred and thirty rupees per month. So use the code PD10 and save money. याद रखिएगा ये डिस्काउंट बहुत ही जल्द खत्म हो जाएगा। सो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.